मतस्य आखेर से प्रतिवंद हटने के बाद मचली खाने के शोकीन अब मचली का स्वाथ ले पाएंगे मतस्य आखेर से प्रतिवंद हट गया है पहले ही दिन परदेश में 19 मीट्रिक टन मचली की पैदावार हुई है बिग हैट प्रजाती की मचली 40 किलोग्राम पाई गई है अभी तक गोविन सागर में 6 टन मचली आने की संभावना है आपको बता दें कि बात यहाँ पर यदि गोविन सागर जील की करें तो यहाँ पर पिछली साल की अपेक्षा इस बार एक मीटरिक टन अधिक उत्पादन हुआ है मतस्य आखेट से प्रतिवंध हटने के बात परदेशवर के मचवारों को दो मा के बात रोजगार मिला है आपको बता दें कि परदेश के बड़े छोटे जलाशों में 58 सोसाइटियों के माधियम से मतस्य आखेट का कारे किया जा रहा है अकेले गोविन सागर में ही 34 सोसाइटियां कारे रथ हैं जिनके माधियम से सैंक्रों मचवारे मचली पकड़ने का कारे करते हैं पिछले दो मिनों के बाद पंद्रा तारीक को गोविन सागर जलासे में बरजित काल का समापन हुआ और जलासे में लगभग चौंती मतस्या सहकारी सवाओं के माध्यां से लगभग दो हजार मज़खारों ने अपने जाल लगाए जिनकी मचली जो है 16 पिछले कल 16 अगस्त को अब तन के अंद्रा पर आई पिछले कल जो है गोविन सागर जलासे में कूल 9.3 मेट्रिक टंग मचली का उत्वादन हुआ जो कि पिछले बर्स की तुर्णा में एक टंग अधिक थी इसी प्रकार से अब यह कारे करम जो है निरंतर रहेगा और आज भी जो है लगभग 6-7 तन मचली आने की संभावना है